नमस्कार प्रणाम मैं काजुर रागवानी आप सब को तहे दिल से प्रणाम करती हूँ और मुझे बिहार से बहुत प्यार मिला है और मैं तो चाहूंगे हमेशा मिले बट जो भी दो दिन पहले जो भी घटना हुई बिहार में वैशाली जिला में अच्छी नहीं थी खास करके उस इनसान के लिए जो बिहार से ही है और आप सब उन्हें इतना प्यार करते हैं तो बिहार के पब्लीक अगर उन्हें जो बिहार का है जिने इतना प्यार दे कि आज आज आपने यहां इस बुलंदी तक पहुचाया है और उन्ही के साथ इस तरह का दुव्यावार करेंगे तो यह कहां के इनसाफ ही है बताएए मुझे कई कमेंट्स आएं कि आप लाइब नहीं आई उनके लिए बट हम उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं और हमेशा करेंगे सपोर्ट बिकुज मैं एक एक्टर भी हूँ और उनकी अच्छी दोस्त भी हूँ और मैं हमेशा उनको सपोर्ट करोगी वो हमाई स्टेज के किंग है और पूरी इंड़स्ट्री जानती है और उनसे कोई जीत भी नहीं सकता पर मुझे सीरिसली बताओ तो मुझे बहुत बुरा लगा उस चीज का कि जिस धर्ती पे वो पैदा हुए है बिहार की धर्ती पे और उस धर्ती पे ही उनकी इतने सारे दुश्मन हैं क्यों मुझे रीजन आप लोग बता सकते हैं मैं आपके कमेंट्स के जवाब देने वाली हूँ मैं आज कोई चीज करने नहीं आई हूँ कि आज प्रमोट करना है मेरी फिल्म लग रही है मेरा सॉंग रिलीज हो रहा है उस सब चीजों के लिए आज मैं लाइब नहीं आई हूँ आज मैं लाइब आई हूँ तो किसारेजी के लिए बिगस मेरी बहुत अच्छे फ्रेंड है और मेरी कोस्टार अच्छे है और आप तो चांती है हमारे बोशपूरी की जो इतने बड़े स्टार भी है बाते होती है हमेशा अश्लील गानों की उनको लेखे तो अश्लील गानों को क्या आप लोग बड़ावा नहीं देते है मैं हमेशा कमेंट्स देखती हूँ जो अश्लील सॉंग्स होते है डबल मिनिंग की बाते में सॉंग्स होते है उसको हमेशा जादा वीवर्स क्यों मिल जाते है मैं ये कभी समझ नहीं पाई इसका भ हमारे अच्छे भी होते हैं, बट उसके व्यूर्स क्यों जादा नहीं होते हैं फिर आप लोग जिस चीज को बढ़ावा HalWhat देती हैं उसी चीज को, उसी गानों को लोग जादा पसंद करते हैं, आप लोग अगर पसंद नहीं करेंगे तो फिर वैसे गाने भी नहीं बनेंगे आज अगर यूट्यूब खोल के देखेंगे तो लाइन टो लाइन लाइन लैक कितने सारे हजारो लाखो करूडो सॉंग्स वल्गर सॉंग्स है जो तो सीधा गालियों से लिखी जाते हैं सॉंग्स क्या गवर्मेंट चीज वो नहीं देख रही है और मैं तो सारी जनता को जो केजारी जी को सपोर्ट कर रही है उनको तो तहे दिल से शुक्रियादा करूँगी कि थैंक्यू सो मॉच आप एक एक्टर को सपोर्ट कर रहे है और मुझे नहीं लगता उनकी गलती है इन चीजों में या अश्लील गानों की बात आ रही है उसमें या राइट अश्लील गाने नहीं गाने चाहिए क्योंकि हमारे यहां की औरते हैं, बेटी हैं, बहनें बहुत लोग जो नहीं सुन पाते हैं और कोई सुन भी नहीं सुनती हूँ, नहीं गाने चाहिए बट आप लोग भी तो उसको दर्जा दे रहे हैं ना और ऐसे सिर्फ हमेशा पॉइंट आता है तो किसारी जी के उपर ही आता है कि किसारी लाल ही अश्लील गाने गाते हैं सो ये गलत बात है, आप इंटरनेट पे चेक कर सकते हैं कि अश्लील गाने कितने लोग गाते हैं, कितने लोगों ने गाया है खेर, मैं उन लोगों से कहना चाहूँगी, जिन लोगों ने I think शायद आप लाइव हो और आप मुझे देख रहे हो मैं उन लोगों से दर्खवास करना चाहूँगी, कि आप लोगों ने जो भी किया, अच्छा नहीं किया और मैं ये कहना भी चाहती हूँ उनको, कि प्लीस इस तरह की चीजे प्लीस आइंडा कभी ना दो रहा है आज ये हो गया है कि बिहार का एक्टर, जिनको आप लोगों ने बनाया है, आज वो अपनी धर्टी पे सेफ नहीं है वहाँ पे उससे, वो सम्मान नहीं मिल रहा है जो मिलना चाहिए, ना गवर्मेंट वहाँ की साथ देती है मुवीज की लिए, ना थेटर्स बन रहे हमारे अच्छे हम इतनी कोशिश करते हैं हमेशा कि हम अपने भिहार को अच्छा से अच्छा बनाएं और अच्छे से अच्छे थेटर्स वहाँ बनें और हम हमेशा उनको रिक्वेस्ट करते हैं हमारी जब भी मुवी रिलीज होती है हम रिक्वेस्ट करते हैं हर उनको की आप प्लीज गवर्मेंट को की प्लीज आप अच्छे थेटर्स बनाएं हमारी पबलिक के लिए हम हमेशा रिक्वेस्ट करते हैं आप लोग वीडियोस देख सकते हैं इंटर्यूस देख सकते हैं हलो हाँ हाँ उपर आजाओ ना नहीं नहीं में लाइवाई हो ना इसलिए हाँ हाँ सो आज हमारी इंडुस्ट्री का कोई भी बंदा सपोर्ट में नहीं आया है बिकोज हमेशा पॉइंट आउट हुआ है किसारी लाल पे एन किसारी जी पे कि वो अश्लिएल गाने गाते हैं तो मैंने भी कई मूवीज में काम किया है जहां अश्लिएल सौंग्स होते है अश्लिएल तरीकिसे स्टेप्स दिखाया जाते हैं करने के लिए जहां हम uncomfortable होते हैं हमेशा और मैं हमेशा उस चीज को ignore करती हूँ और मैं खुद personally बोलती हूँ कि ये सारी steps मैं नहीं करूँगे जो मैं अपने खुद जाके देख सकूँ मैं वैसी steps करूँगे तो मेरी हर लोगों से दर्खवाश है कि please अगर आपके बिहार के ही लोग और बिहार के ही actor जिनको आप लोगों ने बिनाये अगर वो आपके बिहार में सुरक्षित नहीं होंगे तो फिर कैसे होगा वो तो वहाँ आने से भी हमेशा डर लगेगा सब को और वो इनसान जहां खड़ा हो जाता महाँ पे लाखों की भीर लग जाती है इतना लोग उनसे प्यार करते है ये सब क्यूं हो रहा है जितने भी राम जीवन मंदाल जी ने मेसेश किया है जितने भी कलाकार है विहार के अंदर सब ने भोजपुरी को नाम खराब करके रख दिया पुरा अश्लील का दिखा दिया है जब मेरे कहने का मतलब माता, बहने, बिहार के अंदर है सब लोग इसका विरोध करें जो भी अश्लील ओके अफकर्स हर चीज़ का आप लोग को राइट है, एक्शन लेने का और खास करके गवर्मेंट को है अगर गवर्मेंट ही कुछ नहीं कर सकती है आज हिंदी में देखा जाए तो हिंदी में अश्लील काने वहाँ पे भी शूट होते है बट उनके शूट करने के तरीके अलग होते है और वहाँ पे मर्टिप्लेक्स में मुवीज लगती है हर एक चीज़े है वहाँ पे तो लोग बहुत अच्छे से सब जाके देखते है अश्लील काने हो या चोटे कपडों में हो बिकिनी तक में वहाँ पे शूट होता है तो वहाँ पे तो कोई अक्षिन नहीं लेता है भोशपूरी में तो मैंने अभी तक तो किसी लड़की को बिकिनी पेंते तो नहीं देखा है भोशपूरी एक्टरिस में तो मुझे नहीं लगता कि और पता नहीं लेकिन क्यों हिंदी और हमेशा भोषपूरी में क्यों इतना वो compare किया जाता है हमारी भोषपूरी इंडिस्ट्री में अश्लीर गाने बने है I agree और आज भी हम लोग रोपते हैं उन चीजों को कि कोई ऐसे गाने ना बनाए और हम समझाते भी है बट हमेशा पॉइंट किजारी जी पर क्यों जाता है सिर्फ वो ही इंसान है वो ही एक स्टार है जो अश्लीर गाने गाते है अगर जिसने भी ये करवाया है मैं उनसे request करूंगी प्लीज हाथ जूड के request करूंगी अगर यही सब होता रहागा तो हमारे बिहार के कलाकार सेफ कैसे महसूस करेंगे अगर आप अश्लीर गानों से इतना ही वो करते हैं तो प्लीज आप government के पास जाएए वहाँ से आप declare करवाईए कि अश्लीर गाने नहीं बनने चाहिए और YouTube पे वो आने ही नहीं चाहिए वो तो आप कर सकते हैं ना इस तरह से आप पब्लीकों के बीच अगर पब्लीक को कुछ नुकसान हो जाए भगदोड में लग जाए या कितने सारे डैथ होती है वहाँ पे कितने सारे लोगों को नुकसान हो सकता है तो बहुत गलत बात है Seriously, very disappointed मुकेश कुमार ने कहा है हिंदी में बहुत है वहाँ लड़कियों को पूरा नंगा दिखाया जाता है जब कि भोशपुरी में कभी नहीं पेहना जाता है पर फिर भी लोग नहीं समझते है यह हमारी क्वेस्टन यहीं होती है अभी एक जो तनोश्री दत्ता जी का आ रहा था सारा चीज़े अभी हुआ था उनकी जो आशिक बनाया अपने फिल्म थी उन्होंने तो पूरा बैकलेस ताउन का तो सारे उनके कपड़े उतारे गए थे तो वो वल्गर फिल्म नहीं है वो तो सब लोग देखने गए थे क्यों देखने गए वो वल्गर नहीं है वो अश्लील नहीं है यहाँ पे लड़कियों को अगर नंगा करके नचा दो तो वो अश्लील नहीं है हिंडी में और भोश्पूरी में सिर्फ वर्डिंग्स हैं तो वो अश्लील है बट येस अश्लील है आप उसको बड़ावा क्यों दे रहे लेकिन लेकिन हमारी भोश्पुरी इंडिस्री में तो कभी किसी लड़कियों के कपड़े में उतारे गए है तो हिंडि को इतना मान समन दिया जाता है तो वोश्पुरी को क्यों नहीं देटा जब कि हमारी मातरभाशा है अब कोर्स पोश्पुरी में अश्लील गाने बंद हो जाए गवर्मेंट से दर्खवास करूंगी और बस यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप लोग इतना पॉइंट मत करिये अश्लील गाने अगर आपको बंद करवानी है तो आप लोग अश्लील गाने सुनिये मत आपको उड़ा दीजिये मत और जिन लोगों ने वो करवाया है उनसे तहें दिल से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगी प्लीज आपके बिहार के ही है वो और आप ही लोगों ने उन्हें यहां तक पहुचा आया है तो उनका सपोर्ट करिए ना कि उनको इस तरह से कोशिश करिए आज वो जिस हालत में है बहुत brave है वो और हमेशा रहेंगे उनके सपोर्ट में पूरी जनता है करोडो पब्लिक है उनके सपोर्ट में और हमेशा रहेंगे हमारे सारे जो इतने fan से प्यारे से सारे उनके सपोर्ट में है तो उसके लिए thank you so much आप सब को तहैदे दिल से शुकरिया दा और हमेशा सपोर्ट करते रहे हैं और अश्लीर गाने से जब इतनी नफरत है तो प्लीज आप लोग सुनिये मत और ना ही कोई बनाएगा आगे से जिस चीज को व्यूवर्स इतने सारे मिलते हैं तो क्यों लोगों को बस अंदर यही रहता है और व्यूवर्स बढ़ाने के लिए लोग अश्लीर गाने बनाते जाते हैं ताकि वहाँ से पैसा इंकम मिले उन लोग को तो बढ़ावा तो आप ही दे रहे हैं ना यह आप लोग क्यों नहीं समझ रहे हैं बोशपूरी में सब गलत है यह ट्रू है कि हमेशा सिंगर एक इंसान नहीं है जो अश्लीर गाने गाता है बोशपूरी में जितने भी लोग है सारे अश्लीर गाने गाये हैं या शूट हुए हैं एस एंड अक्टर मैं कह रही हू यह बात और इस चीज से मुझे डर नहीं लग रहा है कहने से हमने भी काफी फेसे किये हैं इन सब चीजों को अगर आप लोग को अगर पता नहीं है तो आप मुझे अपना इमेल आइडी सेंड कर दीजिए मैं आपको सारे सॉंग की लिस्ट भेज दूँगी जो भी अश्लीर गाने है अगर आप लोगों की नजर में वह बहुत साफ सुतरे सॉंग सेंग तो इसका मतलब तो यहीं होता है कि आप लोग कोई आप लोग का तो कोई अलगी वह चल रहा है ट्रैक चल रहा है और हर जगसे आपको केसारी जी को प्लेम करना है किसारी जी के उपर पॉइंट आट करना है कि वही अश्लीर गाने गाते हैं उनी की वज़े से इंड़स्टी बिगड़ी है तो नहीं यह गलत बात है वो जब इस इंडिस्ट्री में नहीं थे उसके पहले भी अश्डीलता फैली हुई थी इस इंडिस्ट्री में और मैंने ये सुना है मुझे भी 7 यर्स हुए यहाँ पे और हमारा करियर साथ में ही स्टार्ट हुआ था कि सारी जी की भी पहले फिल्म आई थी और मेरी भी पहले फिल्म आई थी साथ में ही आई थी बट अलग अलग फिल्म थी इस इंडिस्ट्री में थी तब तो किसी ने कोई कुछ नहीं किया आज वो अगर बहुत उचाई तक पहुच गए है तो इसका ये मतलब हुआ कि उनकी उन्चाई देखे वो जहाँ पहुचे है उस चीज को यही माना जाएगा न कि कोई जलन है या कुछ है कि वो वहाँ कैसे पहुच गया या whatever जो भी होगा thinking जिसका भी thinking होगा इसका मतलब यही होगा कि वो वहाँ पहुच गया है उनको वहाँ से डाउन करने के लिए यही सारी चीज़े हो रही है गलग बात है वो महनत करके पहुचे हैं महाँ तक और हम देख रहे हैं वो किती महनत करते हैं बिना खाये पी यह पब्लिक के लिए पाँच पाँच गंटे 6-6 गंटे continue dance करते हैं स्टेज पे रहते हैं हम लोग भी शूजर करने जाते हैं बट हमें भी ठा देते हैं क्योंकि पब्लिक उन से ज़्यादा enjoy करती हैं और वो जिस सरह से पब्लिक को enjoy करते हैं हम देखते हैं महाँ पे तो इतना पब्लिक को वो हसाते हैं फन कराते हैं तो क्यों नहीं पसीना पसीनी की कमाई है एंड इतनी मेहनत करके वो यहां तक पहुचे है हम सब उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं तो प्लीज आप लोग भी सपोर्ट करिये और वो स्टार है हमेशा रहेंगे प्लीज पसीना एक करके आज वो वहां पहुचे है और भगवान करें और भी आगे जाए वो हम तो यही दुआ करेंगे बिज उन लोगों से मैं दर्खवरास करती हूँ कि प्लीज इस तरह के स्टेप्स आगे मत उठाइए आपके बिहार का नाम खराब होगा और कुछ नहीं होगा बिहार में हमेशा सुना जाता है कि इतने क्राइम होते हैं यह होता है वो होता है क्यों आरे आ थैंक यू सो मच अ अ मनु जी आशिश पांडे अबैक कुमार जी शाहिद हुसेन वैशाली जिला में किसारी जी की उपर किसी ने हमला किया विकॉस रीजन यह आया है कि वो अश्लीलता बढ़ा रहे है इस वज़से कई लोग मुझे क्वेश्चिन कर रहे हैं इसलिए बता रही हूं उन लोगों को कि यह रीजन है सब अच्छा होगा और बस गवर्मेंट से यही कहना चाहेंगे प्लीज हमारे बिहार के आर्टिस्ट है एक्टर से जितने भी लोग है उनको सपोर्ट करिये और उसी जगह अगर बिहार में बॉलिवड के एक्टर्स आ गए है तो उनको मान समान इतना मिलेगा आप पूछ नहीं सकते और अगर बिहार का एक्टर कोई आता है वहाँ पे तो उसे कुछ भी नहीं मिलेगा यह कौन सा यह कौन सा यह तरीका है मुझे आज तक समझ में नहीं आया अगर बॉलिवड के कोई स्टार्स आते हैं वहाँ पे तो आगे पीछे कितने सारे गार्स और अल सारी चीज़े पूरे प्रोटेक्शन पुलिस प्रोटेक्शन सारा इतना हो जाएगा तो हमारे बिहार के भी एक्टर्स है बिहार के भी स्टार्स है तो उनको क्यों नहीं मिलता है वहाँ पे गवर्मेंट सिर्फ बॉलिवड के स्टार्स को ही मानती कि हाँ यही सूपर स्टार्स है आज अगर यह लोग खड़े हो जाएंगे एक जगह पे पाउन जी है, दिनश जी है किसारी जी है काफी लोग है अगर सब लोग एक जगह खड़े हो जाएंगे तो क्या वहाँ पे 10 लाग से ज़्यादा पबलिक खड़ी नहीं होती है क्या होती है, ओविसली होती है सो देया स्टार्स और मैं तो चाहूंगी हर स्टार के लिए वहाँ पे आप लोग गर्वर्मेंट प्रोटेक्शन दे उनको एंड इस तरह का अविहवार वापस दुबारा ना हो बस यही दुआ है हमेशा सब सेफ रहे और मैं तो सारे आर्टिस्ट और सारे एक्टर्स सारे डिरेक्टर प्रोडियूसर्स को मैं भी यह कहना चाहूंगी, प्लीज वल्गर सॉंग्स बंद कर दीजिए अश्लिल्ता, अश्लिल सॉंग्स मत लाइए, डबल मिनिंग के सॉंग्स मत लाइए, क्यों न एक स्टेप हम भी उठा ले और हम लोग कोशिश करें, अगर पब्लिक यही हमेशा रीजन देती है कि अश्लिल्ता की वज़स से यह सारी चीज़े हो रही है तो एक बार बंद करके भी देख लीजी आप लोग सिब पैसे कमाने के लिए अश्लिल्ता फैलाना इस नोट राइट यह कोई बात नहीं होती है कि सारी चीज़ बिलकु ठीक हो जाएंगे और बस उनको दुख हुआ इस चीज़ का कि उनके बिहार में उनके बिहार की लोगों ने उन पे हमला किया और अगर हमारे ही देश में जहां मैं पला बड़ा जहां मैं पैदा हुआ जिस धर्टी पे वहीं पे उनके दुश्मन है तो फिर दुनिया की तो बाती नहीं होती है उस चीज़ का अगर मैं उस जगह होती तो मुझे भी बहुत बुरा लगता और जीन लोगों ने पत्थर मारे और सारी चीज़े की मैं उनसे भी कहना चाहूंगी कि आप लोगों ने किसार जी काने नहीं सुनें कभी आप भी सुनते होंगे आप भी उतने ही मज़े से सुनते होंगे जितना सब लोग सुनते है तो कैसे आप लोग ये सब कर लेते हैं सब के घर में उनके फैमली है उनके दो बच्चे है बीवी है सब लोग है तो उसका भी तो ख्यार रखना चीए और सब के फैमली है बच्चे है किसी के पती है तो बस रिक्वेस्ट है और प्लीज आप लोग दुपारा ये सब ना फैलाए हलो नहीं, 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 अले लाई वह भून कर दिया है पहलो केममें है प्लीज दिए भाइ दूर्लि सीमेश है अटमार मेरे और र के वहां ये दू होチャरी, नहीं बचारी को बिच्च्छी मत रादे data कोई ये रादे, नहीं कव 125 रादे, नहीं कोशा क variety ख़मेंट्छी हम आदे다 कि हम हमेशा साथ रहेंगे उनके और हमेशा उनको सपोर्ट करेंगे कि वो गलत नहीं है अश्र pseudo लोगों ने फेलवाई है उनकी गलती नहीं है जिस चीज़ को आप लोग दरजा देते हैं वो ही चीज़े उभर के आती है आप लोग जिस चीज को दरजा नहीं देंगी तो वो उबर के नहीं आएगी बस मैं यही कहूंगी आप लोग पसंद मत करिए उन सब सॉंग्स को उन सब चीजों को तो शायद अश्लील हमारी इंडिस्ट्री में बंद हो जाएंगी और बस आप मेंसे कोई भी अगर गवर्मेंट तक भी मेसेज पहुचा सकी तो प्लीज पहुचा दीजिए मैं दिल से रिक्वेस्ट कर दीए हूँ प्लीज आप लोग यूट्यूब मेंसे जो भी अश्लील सॉंग्स है आप उसे बंद करवाईए और उस पे बंद करवाईए ताकि कभी भी ऐसे सॉंग्स ना आए और मैं आप सब लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगी जो भी सिंगर बनने के लिए कोई भी कोई भी सॉंग्स उठा के गाल लेते हैं और यूट्यूब पे डाल देते हैं चाहें गाली गलोच हो या कुछ भी हो आप लोग यूट्यूब खूर के देख सकते हैं कितने सारे आप लोगों सॉंग्स मिलेंगे और खिसारी जी और एक बात मैं कहना चाहूंगी कहीं से भी कोई क्या बोलते हैं पॉलिटिशन में कहीं से भी कहीं नहीं जा रहे हैं और नहीं कभी जाएंगे बिकाज वह एक्टर बनके ही बहुत खुश है पॉलिक को एंजॉइमेंट कराने में ही बहुत खुश है सो कभी वह उस तरफ नहीं जाने वाले हैं वह रूमर्स फैले थे कि वह कोई पॉलिटिक्स में जॉइन कर रहे है या जो भी है वह रूमर्स था अधरवाइस कुछ भी नहीं है और मैं हर इंसान से मैं रिक्वेस्ट करूँगी फ्लीज इस तरह की घटना दुबारा मत दोराइएगा मैं भी एक एक्टर हूँ मुझे भी कल महाँ पर इवेंट करने आना हो सकता है तो एक डर तो हर इंसान के अंदर अभी बैठ गया होगा बिकोस उन सारे सॉंग्स पर हम भी परफॉर्म करते हैं व्लगर सॉंग्स को भी हम्लगरी को साफ सुथा बनाने की खुशिश कर सकते हैं आज एक न्यूस्पेपर में आई थी कि वहाँ पे जो शहीदो के नाम पे कोई न्यूस्पेपर का कटिंग आया था हमारे पास कि शहीदो के नाम पे पैसा उन्होंने लिया था या ऐसा कुछ तो था सो आई डोंट नो वहाँ पे कौन सा क्या इशू हुआ और क्या नहीं था बट ओर ओर यही पता चला कि अश्लीलता की उजस्ते यह सब हुआ सो डोंट ब्लेम एक परसन पे ब्लेम करना मुझे नहीं लगता कि सही बात है चलिए फ्रेंड्स थैंक यू सो मच आप लोग सब अपना ख्यार रखे और हमेशा खुश रहिए अपने फैमली के साथ रहिए और आज के बात अश्लील गाने बिलकुल मत सुनिये और ना ही उन चीज़े को बढ़ावा दीजे और सारे प्रोड्यूसर डिरेक्टर जो भी हो हमारे इंडिस्ट्री के मैं तो उन सब को भी रिक्वेस्ट करूंगे कि प्लीज आप लोग भी अश्लील गाने बनान बन कर दीजिए ताकि अश्लील गानों की वज़से आज हमारे एक्टर से सेफ नहीं है अगर वह एक्टर्स ही नहीं रहेंगे जिनसे इतने सारे फैन से हमारे जुड़े तो फिर इस नॉट गुड साइन तो फिर इस नॉट गुड साइन टू हंडर्ट फी रखके छेसो ले रह थे सब तो यह सब हुआ पता नहीं किसने कौन सी साज़ शुरची पर आप लोग समझदार है और हलो हां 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 कोई इश्यू नहीं है हमारे यह हां तो बस request heartly request please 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 सब को हमेशा आप सब please request है अश्रील गाने देखना बंद कर दीजे और उन सब से भी request है प्लीज आप लोग एक इनसान को ब्लेम करना बंद कर दीजे अगर आप लोग अश्रील चीजे से ही आप लोग को प्रॉब्लम हो रही है तो प्लीज यूट्यूब को जो अश्रील गाने हैं उन सब को बंद करवाईए वो हमारी request है बस और कुछ नहीं कहेंगे and request करेंगे कि आइंदा से ये सब चीजे ना दोगाई जाए परस्नली दुश्मनी I don't know मुझे नहीं लगता परस्नल कोई दुश्मनी होगे बिकरस के सारे जीतों बिहार में रहते भी नहीं है और उनके दुश्मन क्यू होंगे जब वो इतना एंटर्टेंट करते हैं हर पबलिक को हर फैंस को तो उनके परस्नल क्यू दुश्मन होंगे जब भाटते हैं पूरू किसी नहीं लगता कि ऐसा कुछ हो सकता है चंदन चौहान जी किसी ने भोशपूरी को गंडा नहीं किया है और हम लोट थो हमेशा कोशिश कर रहे हैं कि हम जितना हो सक्या उनके पुतना भोषपूरी को हम नीट इन क्लीन करनी की कोशिश कर रहे हैं और आप लोग भी हमारा साथ दीजिए बस हम यही कहेंगे और इससे जाता हम कुछ नहीं कह सकते आप सबसे प्लीज हम लोग हमेशा कोशिश करते हैं हमने बहुत अच्छे-चे फिल्म बनाई है और अभी तीन सार से तो लाइक इंड़स्ट्री में काफी सुधार हो चुका है बीच में कुछ पाँ सार पहले बहुत वर्लगर फिल्म बनती थी जिसमें आइटम सॉंग सें सारी चीज़े होती थी तो वहाँ से अच्छे इल्दा बहुत फैल्टी थी तो उन चीज़ों को हमने रोका है आज तीन सार से कोई भी हमारी फिल्म बने उठा के देख लीजिए अगर आप लोगों को बलकर कोई सीन भी मिल जाए तो हमें बता दीजिए पंकर जैस्वार थैंकियो सो मच लेकिन केजारी भाया के साथ में आप मोई देखते रहें तब हम खुश रहेंगे क्योंकि I love you and I love you I love you केजारी भाया थैंकियो सो मच लव यू टू और आप सब के प्यार की बहुत जरूरत है आप सब के blessings की बहुत जरूरत है और जितना मान समान हमारे भुशपूरी एक्टर्स को मिलना चाहिए उतना दीजिए गवश्पूर्न से दर्खवाज है कि आप हमारे बिहार की जितनी भी स्टार से सब लोगों को प्रोटेक्शन्स दीजिए और खास करके किसारी जी को दीजिए उनकी उपर तो एक लेवल लग चुका है अश्निल्दा का जबकि वो इतने तो अश्निल्दा सॉंग्स मैंने तो आज तक नहीं सुने हैं तो आप सब देख सकते हैं और सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पर सब एक स्टार नहीं है जिनके उपर यह हुआ है कि अश्निल गानेगार है बेजी अपना एमेल आइडी मैं आपको सेंड करती हूँ कितने सारे अश्निल सॉंग से बस यह कहूँगी और खुछ नहीं कह सकती हैं तंक यू सो मुच पबलिक और मेरे सारे फ्रेंड्स को तंक यू सो मुच और हमेशा किसार जी के साथ हैं और हमेशा रहेंगे इसमें कोई भी वो नहीं है गुंजाइश नहीं है थेंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए और लव यू और हमेशा आपने जो सप्स्टार के सारे जी है हमारे अच्छे दोस्त उनको सपोर्ट करिये और हम उनके साथ हैं और हमेशा रहेंगे और मेरे डर नहीं रही थी के मैं लाइब क्यों नहीं आ रही थी या कुछ भी ऐसा कोई थाने रीजन आज में लाइब आई हूँ उनी के लिए आई हूँ और उनी की बात कर रही हूँ और भगवान हमेशा उनको सलामत रखे सब लोग दूशे अफकोर्स बहुत लंबी उमर होँगी और हमेशा जब तक बूड़े नहीं हो जाते हो तब तक आपको एंटरटेंट करेंगे और मैं खुद उनके शोस देगी बहुत हैपी होती हूँ और जितना वो फन कराते हैं आप लोग को जितना फन कराते हैं वो हेट्स ओफ उनको जितना पाँच घंटे वो दो अपने पैर पे खड़े रहे पानी तक नहीं पीते हैं पाँच घंटे तो उनको मैं सेल्यूटी ही करूंगी और आप सब भी जानते हैं कि आपके लिए वो कितना कितनी देर आपके लिए परफॉर्म करते हैं वो कि इसवेट्टाइ उनकी साथ ईरो इस भी जाती है बडर वो स्टार्ट करते हैं हिरो इसे साथ भी परफॉर्म करते हैं तो हेट्स ओफ है उनको और जितना वो अपने आपको सिं exist इन्होंने अपना इमेछ पह इंडंड किया है वो किंग है हमारे भोशपुर इंडिस्ट्री के स्टेज के किंग है और हमेशा रहेंगे और भगवान करें आप हमेशा उपर रहें और हमेशा इतना तरक्की करते रहें बस यही दुआ करेंगे हम लोग मैं भी आपकी फैन हूँ बहुत बड़ी किसारी जी तुमारी फिल्म में बहुत देखता हूँ हम फिल्मों की बाते नहीं करेंगे उसकी लिए मैं कल वापस लाइव आउंगी बड आज केसारी जी को मैं स्पेशली चाहूँगी गवर्मेंट इंसाफ दिलवाए और प्रोटेक्शन्स मिले हमेशा हर आर्टेस्ट को मिले और किसारी जी सिर्फ अश्रील सॉंग्स नहीं गाते हैं मैं ये आखरी बार बता रही हूँ और आप लोग अगर अबको लगता है कि वो ही सिर्फ गाते हैं तो आप लोग जाहिए सर्च करें यूट्यूब पर और बताइए कि किसने सबसे जादा अश्रील गाने किये हैं तब आप लोग किसी को ब्लेम करें क्योंकि किसे से छुपा नहीं है थैंक यू सो माच फ्रेंड्स बस मैं अभी आप सबसे विदाई लेती हूँ और कल मैं फिर लाइव आउंगे और हो सके तो शेयर करिए और जिस इनसान उने ये सब करवाया है मुझे नहीं पता किसने करवाया है क्या है क्या नहीं है बट उन लोग तक जरूर पहुचाएं जो सिर्फ अश्लिलता को लेके किसारे जीप को हमेशा पॉइंट आउट करते हैं कि वो अश्लिल अश्लिल दाने गाते हैं अश्लिल चीज़े बनाते हैं तो उनसे उन तक पहुचवाईए कि जब इतने अश्लिलता से प्रॉब्लम् तो प्लीज गवर्मेंट के पास जाके आप लोग उनसे पर्मेशन लेके यूट्यूब में सारे अश्लील सॉंग्स को बैंड करवाएं चाहे मुवी के हो चाहे मुवी जो अश्लील या सॉंग्स हो आलबम्स हो कुछ भी हो बैंड कर दीजिए सिंपल सी चीज है और मैं सारी पबलिक और सारे फैंस को बोलूँगी आप लोग भी मत सुनी अश्लील सॉंग्स आप लोग जब सुनते हैं तब ही तो वो लोग बढ़ाते हैं तब ही तो सब लोग गाना स्टार्ट कर देते हैं सिंपल सी चीज है so thank you so much and love you and always support always happy and happy thank you love you